हे एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my YouTube channel. ये मैंने बहुत ही मज़ेदार, बहुत टेस्टी मैंने ये maggi बनाया है तो और इसे मैंने इतनी अच्छे तरीके से डेकोरेट कर दिया ना, और ही ज़बरदस्त लगने लगा। किसी स्पेशल ओकेज़न पे आप इस तरीके से डेकोरेट करके आप maggi ज़रूर अपने हाँ पार्टनर को खिलाएँ, बहुत ही मज़ेदार बनता है ये। तो इसके लिए मैंने mustard oil ले लिया है, थोड़ा सा ही लिया और इसके बाद मैंने थोड़ा सा एक onion मैंने कट करके डाला। जब थोड़ा सा onion पक जाए ना, पूरी तरीके से ना पके, उसमें एक tomato डाल दिया और एक green chilli. अगर तीखा आपको ज़्यादा ना पसंद है तो तीखा कम कर लें। मुझे तीखा कम करना था क्योंकि तीखा नहीं खाया जाता, तो इस वजह से मैंने तीखा कम किया है। अगर आपको तीखा ज़्यादा पसंद है तो आप डाल सकते हैं। ये मैंने tomato केचप डाला है। जब ये सारे कुछ पक गए और उसके बाद थोड़ा सा मैंने ये green chilli sauce डाला है और ये डार्क सोया मैंने डाला है। डार्क सोया से इतना ज़बरदस्त का टेस्ट आता है ना, थोड़ा सा कलर चेंज हो जाता है रमपम का, बट कल जो टेस्ट रहता है ना बहुत ही उम्दा आता है। आप ज़रूर इस तरीके से ट्राई करें। फिर मैंने तकरीबन एक गिलास के बराबर पानी डाल दिया और जो ये maggi थी ना मैंने इसमें सारे इसमें डाल दिया। उसके बाद जो Maggi masala है ना वो डालते हैं आप, एक साइड ऑयल रहता है, एक साइड मसाला रहता है, तो आप इसको फ्राई कर अच्छे से डाल लें। फिर उसके बाद इन सबको अच्छे से पकाने के लिए छोड़ दें। आप चाहे तो इसको ढक के पका सकते हैं या खुला ऐसे ही पका सकते हैं, मसला नहीं है। तो आप देख सकते हैं मैंने इसको ढक के पकाया था, ये लगभग ऑलमोस्ट पक चुके हैं। बहुत ही ज़बरदस्त की खुशबू आ रही थी और इतना अच्छा टेस्ट था ना इसका। इस स्टेज पे मैंने फ्लेम को ऑफ़ कर दिया और ये कैबेज है, मैंने कैबेज को बारीक कट कर लिया था पहले ही। पहले मैंने इसे नहीं डाला क्योंकि ये गल जाती है तो फिर एकदम टेस्ट बेकार आ जाता है। इसको ऊपर से ही आप डालें, अगर आपके पास और भी वेजीज़ हैं तो आप डाल सकते हैं। फिर मैंने tomato केचप से एक हार्ट शेप दिया और इसके बाद onion से और green chilli से थोड़ा सा बटरफ्लाई का शेप दिया है। और ये जो मैंने maggi बनाया था ना, एक कॉर्नर पे रख दिया इसको। और इस तरीके से आप डेकोरेट करके देना तो बहुत ही ज़बरदस्त लगता है और देखने में भी अट्रैक्टिव लगता है। खाने वाले तो एकदम मज़े से खा लें। वैसे भी maggi का टेस्ट भी अच्छा रहेगा और डेकोरेशन देख के लोगों का और भी दिल कर जाएगा खाने का। तो ये मैंने स्पेशल आप लोग के लिए बनाया है। आप लोग बताएँ किस तरीके का लग रहा है डेकोरेशन और और हमारी maggi। आप ज़रूर ये ट्राई करें और आप वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर लाजमी कीजिएगा और मुझे कमेंट में बताइएगा किस तरीके का डेकोरेशन ये लगा और आप ज़रूर अपनाइएगा इसे। Thank you, enjoy it.